जय हिंद, वंदे मातरम साथियों, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं आपका दोस्त प्रिंस, एसएससी जीडी में सेलेक्टेड। जी हां, आज के इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे यहां पर दोस्तों सभी छात्रों के जो डाउट आ रहे हैं कि भैया ऑनलाइन एग्जाम कैसे होगा, हमें अपने साथ क्या-क्या वहां ले जाना पड़ेगा और कौन से ऐसे अभ्यर्थी हैं जो एग्जाम से पहले ही बाहर हो चुके हैं, कौन-कौन से आपको Docoment ले जाने हैं एग्जाम टाइम पर और एडमिट कार्ड कैसे आप चेक कर सकते हैं, ये सारे सवाल आपके मेरे पास आ रहे थे। तो देखो, एक छोटा सा वीडियो रहेगा लेकिन बहुत ज़्यादा दोस्तों इसमें नॉलेज रहेगी, तो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखना और जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लेना मेरे भाई। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों आप जैसा कि जानते ही हैं कि आप सभी के एडमिट कार्ड आ चुके हैं। ये मेरा दोस्तों मेडिकल का एडमिट कार्ड था पुराना वाला, इसे मैं क्यों दिखा रहा हूँ? इसे मैं इसलिए आप सभी को दिखा रहा हूँ कि आपको एक मोटिवेट हो। जी हाँ, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं भाई, जब ये आपके पास आएगा तो एक अलग आपको फीलिंग आएगी मेरे भाई, जैसे मैंने परीक्षा पास की थी आपको भी वो फीलिंग दोस्तों आने वाली है। दोस्तों मैं यकीन दिलाता हूं आपको, जिस दिन दोस्तों आप यहाँ तक इस स्टेज तक पहुंच जाओगे ना, एक आपके साथ अलग फीलिंग होगी, एक कॉन्फिडेंस लेवल आपका अलग हो जाएगा और लोग आपकी दोस्तों बहुत ज़्यादा रेस्पेक्ट करेंगे, ये मेरा आपसे वादा है। अगर दोस्तों आपको भी यहाँ तक पहुँचना है, आपको भी दोस्तों फाइनल इस सिलेक्शन तक जाना है, तो आपको मैं एक ऐसा तरीका बताता हूँ कि लास्ट टाइम में दोस्तों जो आपका एग्जाम रह गया है, जिसे मैंने दोस्तों पास किया था, मतलब लास्ट के 10 से 12 दिन जो बचे हुए हैं एग्जाम को निकालने के लिए, इसमें दोस्तों आप ये तरीका अगर आपने अप्लाई कर लिया तो आपका भी दोस्तों मेरी तरह फाइनल लिस्ट में नाम आएगा, जैसा कि आपके भाई का यहाँ पर नाम शो कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रिंस कुमार, ठीक है। तो देखो करना कुछ नहीं है मेरे भाई, बहुत आराम से सिलेक्शन ले सकते हैं आप लोगों के लिए। इसके लिए मैंने कुछ दोस्तों प्लान रेडी किया है। अगर आप दोस्तों वो सेलेक्टेड क्वेश्चन लेना चाहते हैं जो सीधे ही एग्जाम में पूछे जाएंगे, तो आप दोस्तों हमारा खुद का जो दोस्तों बनाया हुआ नोट्स है, जिसमें मैंने वो सारे क्वेश्चन दे दिए हैं जो सीधे ही एग्जाम में पूछे जाएंगे। अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है तो ये क्वेश्चन दोस्तों बिल्कुल यहाँ पर आप चेक कर लेना। आप दोस्तों इन क्वेश्चनों को एक बार ट्राई कर लेना, आप रिवीजन कर लेना जिन्हें दोस्तों तैयारी की है। मैं आपसे गारंटी लेता हूं कि भाई साहब यहीं से क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा। आप बिल्कुल दोस्तों एक बार हम पे विश्वास करके देखिए, जैसे आपके भाई ने सिलेक्शन लिया है ऐसे आपका भी सिलेक्शन होगा। और जो सपना आपके माँ बाप ने और आपने देखा है उसको दोस्तों पूरा करने के लिए मैं दोस्तों यहाँ पर जी जान लगा दूंगा। और मैंने आप लोगों के लिए दोस्तों वादा जो किया है उस पर दोस्तों मैंने अपना काम स्टार्ट कर दिया है। तो अगर जिसको भी ये पीडीएफ चाहिए ले सकता है। पीडीएफ कैसे मिलेगा दोस्तों, जो एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे उसका मैं पीडीएफ दे रहा हूं यहाँ पर। तो six three nine six four five three five nine two, इससे रिलेटेड दोस्तों एग्जाम में क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे, सीधे सीधे क्वेश्चन दोस्तों देखने को मिल जाएंगे। अगर आप ये पीडीएफ लेना चाहते हो तो दोस्तों पीडीएफ का जो प्राइस है मात्र दो सौ रुपये है और ये दो सौ रुपये आपकी दोस्तों किस्मत चमकाने वाले हैं मेरे भाई। अगर आपको ये पीडीएफ लेना है तो इस नंबर पर अभी मुझे मैसेज कर सकते हो, मैं आपको कंप्लीट पीडीएफ दे दूंगा। जैसे मेरा दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम निकला है और दोस्तों एसएससी जीडी का एग्जाम निकला है, ऐसे ही आप एग्जाम निकालने वाले हो। तो जिसको भी पीडीएफ चाहिए अभी दोस्तों इस नंबर पर मुझे मैसेज कर सकता है, six three nine six four five three five nine two.
देखो अब मैं आपको बताता हूं दोस्तों, जो आपका ऑनलाइन एग्जाम होने वाला है SSC GD का 20 फरवरी से, चाहे वो लड़की है चाहे वो लड़का है, इस वीडियो को ध्यान से समझ लेना हो क्या रहा है, होगा क्या आपके एग्जाम में। तो देखो सबसे पहले तो आपको एडमिट कार्ड दोस्तों अपना डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। उसके बाद ही आपका जो एग्जाम है वो यहाँ पर स्टार्ट होगा। जिस प्रकार से आप देख पा रहे हैं इस प्रकार से आपका एग्जाम होगा। आपके पास में कोई लड़की भी बैठ सकती है, कोई लड़का भी बैठ सकता है, इसलिए घबराना बिल्कुल नहीं है। ऐसा नहीं है कि लड़की अलग बैठेंगे लड़के अलग बैठेंगे, ऐसा कुछ नहीं होता है। रोल नंबर वाइज बैठाया जाता है, कहीं भी किसी का भी दोस्तों पढ़ सकता है। और सामने वाले बंदे से आपको बिल्कुल भी बात नहीं करनी है, वरना ये बंदा और ये अगर बात करेंगे आपस में तो वो दोस्तों यहाँ मना कर देते हैं, सीधी सीधी बात। और आपको किसी से ये नहीं पूछना कि आपकी कितनी तैयारी है, क्योंकि सामने वाला बंदा कितना भी फेंक सकता है आपके सामने कि भाई मुझे तो सब कुछ आता है, मुझे तो इतने साल से तैयारी कर रहा हूँ, चाहे उसका एग्जाम कैसा भी जाए, लेकिन आपको अपने ऊपर भरोसा होना चाहिए। बिल्कुल आप दोस्तों एग्जाम निकालेंगे, मेरी गारंटी है। तो आपने अपना स्टेटस तो चेक कर लिया होगा, उसमें दोस्तों एक एक चीज़ आपको जरूर देखनी है। जैसे आपका एग्जाम दोस्तों देखना है कि कौन सी डेट में है। जैसे इस भाई का एग्जाम 26 तारीख को है और 10:15 पर है और 11 बजे दोस्तों एंट्री क्लोज है। तो बहुत सारे बच्चे दोस्तों चेक नहीं कर पाते हैं कि भाई साहब क्लोजिंग टाइम क्या है और रिपोर्टिंग टाइम क्या है, इसको समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है। वरना बहुत सारे बच्चे क्या बोलते हैं, भैया ग्यारह बजे पहुंचना है, ग्यारह बजे पहुंचना है, वहाँ पे एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा हमारा बाद में। तो ग्यारह बजे पहुंचना नहीं है, ग्यारह बजे एंट्री क्लोज है, आपको 10:15 से लेकर 11 बजे के बीच में पहुंचना है। तो मैं तो आपसे यही बोलूंगा कि 10 बजे तक आप पहुंच जाएं। जो आपका रिपोर्टिंग टाइम यानी पहुंचने का जो टाइम है उस पर ही आपको पहुंचना है। इसमें गलती मत करना मेरे भाई। अगर आपने ये गलती कर दी तो बहुत सारे बच्चों के एग्जाम छूट भी जाते हैं। मेरे साथ के बहुत सारे बच्चों के एग्जाम छूटे हैं, जो आपने तैयारी की है वो सारी दोस्तों हैं बिल्कुल ख़राब हो जाएगी। इसलिए आपको फोकस ये करना है कि यहाँ पर दोस्तों रिपोर्टिंग टाइम और क्लोजिंग टाइम को आपको दोस्तों बिल्कुल सही से चेक करना है कि मुझे कितने बजे पहुंचना है। रिपोर्टिंग टाइम का मतलब होता है कि आपको इतने बजे पहुंचना है और एंट्री क्लोज का मतलब है कि एंट्री क्लोज हो जाएगी, एंट्री बंद हो जाएगी 11 बजे। तो आपको ये भी चेक करना है, ठीक है। और कौन सी मीटिंग में ये भी आपको देखना है, ठीक है। तो आपको सारी बातों का दोस्तों बहुत ही आराम से ध्यान रखना है मेरे भाई, सारी चीज़ों का आपसे ध्यान रखना है। तो आपको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। और एडमिट कार्ड के साथ साथ दोस्तों आपको क्या ले जाना है, देखो अपना एक आधार कार्ड अपने साथ ले जाना पड़ेगा, ठीक है। आधार कार्ड दोस्तों एक आपको अपने साथ ले जाना पड़ेगा, ठीक है। उसके साथ दोस्तों आपको दो फोटो आपको ले जाने पड़ेंगे। फोटो आप कोई से भी ले जा सकते हो, ठीक है। फोटो आप दोस्तों कोई से भी ले जा सकते हो, ठीक है। तो फोटो अपना कोई से भी आप ले जा सकते हो, ठीक है। यहाँ पर फोटो आपको ले जाना है यहाँ पर। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आधार कार्ड मैंने आपको बता दिया, एक आधार कार्ड आपको ले जाना है, फोटो आपको ले जाने दो, दो फोटो ले जाने, आधार कार्ड अपना वही ले जाना जिसमें दोस्तों आपका डेट ऑफ बर्थ सेम हो। जैसे डेट ऑफ बर्थ भाई यहाँ पर लिखा हुआ है इस भाई का, यहाँ देखेंगे बाईस सात दो हज़ार दो, तो यही आपके आधार कार्ड में होना चाहिए। जो आपका दोस्तों date of birth admit card में है ऐसे ही आपके आधार कार्ड में होना चाहिए।
आधार कार्ड नहीं है तो पैन कार्ड ले जा सकते हो, पैन कार्ड नहीं है तो ड्राइविंग लाइसेंस ले जा सकते हो, ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है तो कोई पहचान पत्र आईडी प्रूफ ले सकते हो, वो भी नहीं है तो स्कूल कॉलेज का कोई आईडी प्रूफ होगा जिसमें आप कोई स्कूल कॉलेज में पढ़ते हैं वो ले जा सकते हो। लेकिन वही ले जाना जिसमें आपकी date of birth same match खाती हो, इस बात का आपको बखूबी ध्यान रखना है, ठीक है। ये सारी चीज़ें ले जानी है। और देखो पेन का और पेंसिल का बहुत ज़्यादा दोस्तों पूछते हैं लोग पेन पेपर का कि भैया पेन पेपर कहाँ का मिलेगा हमें। तो देखो पेन पेपर, पेन वो दोस्तों आपको अंदर ले जाना, अंदर ही मिलेगा, पेन भी आपको नहीं ले जाना है और ना ही पेपर ले जाना है, कुछ भी नहीं ले जाना है, क्योंकि पेन वो अपना अंदर देंगे और पेपर भी आपको दोस्तों मैथ के पेपर और दोस्तों रीजनिंग के पेपर सॉल्व करने के लिए अंदर ही मिल जाएगा सब कुछ, ठीक है। ये तो रही दोस्तों आपके पेन पेपर की बात, आधार कार्ड और फोटो को लेकर बात। Docoment में दोस्तों सिर्फ आधार कार्ड और आपका कोई भी आईडी प्रूफ चल जाएगा, दो फोटो चल जाएंगे, इसके इसके साथ आपको और कुछ ले जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। और सबसे ज़्यादा लेडीज जो लड़कियां होती हैं, जो यहाँ पर गर्ल्स हैं, उनके लिए बता दूं कि आपके लिए कोई भी ऐसी कोई चीज़ अलाउ नहीं है जो आपने पहनी हो हाथ वगैरह में, ठीक है। हाथ में कुछ बहुत सारी लड़कियां रिंग वगैरह पहन के रखती हैं, कानों में पहन के रखती हैं, नॉचपिन वगैरह जो आपके कानों में, मुझे तो नाम भी ध्यान नहीं है क्या क्या होते हैं वैसे वो, तो हाथ वगैरह में पहन लेती है, पैरों में पहन लेती है, काले धागे भी उतरवा देते हैं कहीं कहीं पर, ये देखा गया जो आपके हाथ में काला धागा है उसको भी काट देते हैं वो, कोई भी धार्मिक उनके वो उनको नहीं है। आपका कितना भी अमूल्य चीज़ है वो आपको खुद ही उतार के यहाँ पर अपने किसी भी फैमिली मेम्बर को दे के वहाँ जानी पड़ेगी। कोई भी मेटल का सामान अंदर अलाउ नहीं होगा, ब्लूटूथ वगैरह कुछ भी अलाउ नहीं होगा, ब्लूटूथ फ़ोन या दोस्तों आपका चाबी, बेल्ट, कोई भी आपकी की या कोई फ़ोन या कोई भी दोस्तों पे, पेपर पेन कुछ भी अलाउ नहीं होगा। हालांकि आपको वॉच भी अलाउ नहीं होगी, कुछ भी अलाउ नहीं है, मतलब कि आपको बस पेन को ये सॉरी आपका आधार कार्ड और आपका सिक्के कॉइन जो होते हैं ये भी आपको बाहर रख के जाने पड़ेंगे। आप पैसे ले जा सकते हो दोस्तों, जो आपके कागजी मुद्रा है, जो कागज़ वाले पैसे होते हैं, कॉइन आपको अंदर अलाउ नहीं होंगे, ठीक है, जो मेटल का सामान है बेसिकली। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों मैंने एक एक चीज़ चुनिंदा चुनिंदा करके जो मेरे साथ हुआ है वो मैंने आपके साथ साझा किया है। और मैं आपसे वादा करता हूँ मेरे भाई कि जो पीडीएफ पढ़ेगा वो दोस्तों पास होगा और जिसने मेहनत किया है वो भी पास होगा। मैं ये नहीं बोला कि पीडीएफ वाला ही पास होगा, जिसने मेहनत की है वो तो पास पास होगा ही होगा, लेकिन जो पीडीएफ लेगा ना उसका और ज़्यादा दोस्तों कॉन्फिडेंस लेवल अप होगा, जैसे और लोगों का हुआ है, ठीक है मेरे भाई। तो आप ले, ले सकते हो ये सारी चीज़ें। और एक बात और है मेरे भाई यहाँ पर कि आधार कार्ड ये सॉरी आपका एडमिट कार्ड कैसे चेक करेंगे वो बता देता हूँ। तो देखो आधार कार्ड चेक करने में बहुत सारे बच्चों को दिक्कत आ रही है। दिक्कत क्या आ रही है, प्रॉब्लम उनकी नहीं है, प्रॉब्लम है उनकी दोस्तों समझ की, क्योंकि बहुत सारे बच्चे दोस्तों अभी फॉर्म तो भर देते हैं लेकिन उनको पता नहीं होता है मेरे भाई, क्योंकि अभी आप पहली पहली बार है, कोई बात नहीं, समझ जाएंगे, ठीक है। देखो आपको आधार कार्ड चेक, ये सॉरी मैं आधार कार्ड बोल रहा हूँ, एडमिट कार्ड चेक करने के लिए आपको एडमिट कार्ड वाले ऑप्शन पर आना है। आपको अपना रीजन नहीं पता होता है। देखो बहुत सारे बच्चे यूपी से बिलोंग करते हैं तो वो दिल्ली फॉर्म फिलअप कर देते हैं दिल्ली वगैरह में, ठीक है।
वो क्या करते हैं, फिर यूपी में चेक करते फिरते हैं, भैया हमारा एडमिट कार्ड नहीं निकल रहा। बहुत सारे बच्चे राजस्थान तो फॉर्म फिलअप करते हैं, मतलब राजस्थान से फॉर्म भर देते हैं दिल्ली में कि भैया दिल्ली सेंटर चला जाएगा, तो वो ऐसा करते हैं। कुछ बच्चे जहां उन्होंने सेंटर डाला है ना वहां तो चेक करते नहीं है, लेकिन अपने स्टेट में चेक करते हैं। तो भैया ऐसे चेक नहीं होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे। देखो हमारे दोस्तों, एक दोस्तों उनका है तो यूपी से मेरे साथ के ही है, लेकिन उन्होंने दिल्ली फॉर्म फिलअप कर दिया है। दिल्ली हमारे नज़दीक पड़ता है हमारे यहाँ से, यूपी से, ठीक है। देखो उनका आना चाहिए दोस्तों किसमें, उनका आना चाहिए दोस्तों यहाँ पर आपका सेंटर रीजन में। देखो सेंटर रीजन है ये वाला, यानी उत्तर प्रदेश वालों का ये है, जिन्होंने उत्तर प्रदेश में फॉर्म फिलअप हुआ है उत्तर प्रदेश के किसी भी डिस्ट्रिक्ट में, तो उनका सेंटर रीजन है। लेकिन भाई साहब उन्होंने दोस्तों क्या कर दिया, उन्होंने दोस्तों यहाँ पर जो है, यहाँ पर उन्होंने दोस्तों फॉर्म फिलअप कर दिया दिल्ली में। तो भाई ये दिल्ली का दोस्तों ये है, यहाँ देखो ये दिल्ली का ये है, ये वाला है आपका नॉर्थ, नॉर्थर्न रीजन, ठीक है। तो इस पर क्लिक करना है, बिल्कुल गलती नहीं करनी भाई, जहां आपने सेंटर डाला है उसी में चेक करना है कि हमारा कौन सा रीजन है, ठीक है। और रीजन आप कैसे चेक कर पाओगे, तो वो आपका लिखा होगा अपने एडमिट कार्ड में, चेक कर लेना, आपको सारी बातें वहां पर देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। देखो मैंने खोल दिया अब आपका नॉर्थर्न रीजन, ठीक है, S S C N R north region. तो नॉर्थ रीजन पर आप क्लिक करोगे तो थोड़ा नीचे आओगे तो देखो आपको देखने को मिल जाएगा, अभी इसमें यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, ठीक है, यहाँ साइड में देखने को मिल जाएगा, देखो नीचे आ रहा होगा, ठीक है। मैं इस पर ऑल पे क्लिक कर देता हूँ, ये सारा कुछ दिखा देगा फिर, ठीक है। देखो तो अभी इसका आपका एक सेकंड रुकिए, देखो यहाँ एडमिट कार्ड आ रहा है, देखो ये एडमिट कार्ड वाला ऑप्शन आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है सबसे पहले, ठीक है। एडमिट कार्ड वाले पे क्लिक करेंगे, चौक check your status of application, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको स्टेटस दिखाई देगा किसका, एक सेकंड रुकिए, चेक your status, इस पर क्लिक किया हमने, अभी दिखा रहा है या नहीं दिखा रहा है मैं एक बार वो देख लेता हूँ। तो भाई अभी देखो टेक्निकल के टेक्निकल की वजह से कुछ दोस्तों यहाँ पर शो नहीं कर रहा है। वैसे तो मैं देखो दिखा रहा हूँ यहाँ पे 2022 दिखा रहा है, थोड़ा नीचे मिल जाएगा आपको, एक बार चेक कर लेना आप, ठीक है। यहाँ आपको मिल जाएगा, यहाँ से भी आप चेक कर सकते हो, ठीक है। थोड़ा ढूंढने में दिक्कत आएगी लेकिन उसको भी आप चेक कर सकते हो, ठीक है। जैसे अभी दिल्ली पुलिस का दिखा रहा है यहाँ पर तो, लेकिन आपको SSC GD का चेक करना है, मिल जाएगा आपको, यहीं आपको ढूंढ सकते हो। कुछ जगह ऐसी होती है जहाँ आपको डायरेक्ट खुल जाता है, इसमें डायरेक्ट नहीं खुल रहा है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ सेंट्रल रीजन वाला, ये डायरेक्ट खुल जाता है, सेंट्रल रीजन ये वाला, इस पर क्लिक करेंगे ये डायरेक्ट खुल जाएगा। देखो ये डायरेक्ट खुल जाएगा, इस पर तुरंत दिखा देता है, थोड़ा सा ये वेरीफाई करेगा, उसके बाद दोस्तों ये ओपन कर देगा तुरंत, ठीक है। देखो वेरीफाई कर रहा है, वेरीफाई करने के बाद थोड़ा टाइम लेगा, मैं आपको दिखाता हूँ। देखो इस पर क्लिक करना है बॉक्स पे, वेरीफाई कर लिया, फिर अब ये ओपन कर देगा इसको। उस पर SSC GD लिखा होगा, उसको आपको देखना देखना है, चेक करना है, ठीक है। ये ऑफिशियल वेबसाइट है भाई, ऑफिशियल वेबसाइट पे थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि देखो अभी क्या बहुत सारे बच्चे आप जैसे लोग भी और भी खोल रहे हैं, तो इसलिए टाइम इसमें लगता है, ठीक है।
तो भाई उस वेबसाइट से बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा था क्योंकि वहाँ से बहुत, बहुत सारे बच्चे डाउनलोड भी नहीं कर पाते, इसलिए मैं आपको एक छोटा सा आसान तरीका बता देता हूँ, वो है हरियाणा जॉब्स। ये दोस्तों इतना आसान तरीका है कि बहुत आसान, जितना दोस्तों अपने बाबू सोना को मैसेज भेजना है ना, इतना ही आसान दोस्तों यहाँ पर अपना ये चेक करना है। देखो कैसे, यहाँ पर आप देखेंगे SSC GD का लिखा हुआ है, जैसे आप इस पर आएंगे SSC GD application status, बस इस पर आना है और क्लिक करना है भाई, बहुत आसान है। देखो बहुत आसान, नीचे आप आओगे, नीचे आप आओगे देखो आपका जो स्टेटस है बस यहाँ पर लिखा होगा कि किस किस का आया है, किस किस का नहीं आया है। देखो सभी का आया है, सभी का आ गया है। अभी एनआर का नहीं आया था, मैं उसी चेक कर रहा था, मैंने ये क्यों नहीं आया भाई, अभी एनआर का आया ही नहीं है, सेंटर रीजन का आ चुका है, ये आपका ये जो है सेंटर रीजन का आ चुका है ये वाला। देखो इस पर क्लिक करेंगे ओपन हो जाएगा, देखो ये डायरेक्ट ओपन कर देता है बहुत आराम से। देखो यहीं से ओपन हो रहा है बार बार, इस पर क्लिक करेंगे यहाँ से साइड खुल जाएगी, ठीक है। और अब आपको जैसे उसका चेक करना है ईस्टर्न रीजन का, ईस्टर्न रीजन का चेक हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। ये देखो यहाँ से ओपन कर सकते हो डायरेक्ट, ठीक है। के के आर वालों का यहाँ से ओपन हो जाएगा डायरेक्ट, ये हो गया, ठीक है। बहुत आसान है भाई चेक करना यहाँ से। तो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन का, नॉर्थ ईस्ट जो नॉर्थ ईस्ट के राज्य है उनका यहाँ से चेक हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आप किसी का भी चेक कर सकते हो, के के आर वालों का यहाँ से चेक हो जाएगा, मैंने बता दिया अभी। और जैसे मध्य प्रदेश वाले जो भी स्टूडेंट देख रहे हैं मध्य, मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ से, उनका यहाँ से चेक हो जाएगा, ठीक है। कुछ साइट बहुत ज़्यादा बिजी हैं, जैसे ये वेरीफाई करा रहा है बार बार, तो इसमें दिक्कत क्यों आ रही है, क्योंकि इनका अभी जल्दी में ही आया है, इसकी वजह से दोस्तों इनमें दिक्कत आ रही है। देखो इसका भी खुल गया, ठीक है। तो ऐसे आप चेक कर सकते हो, थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इस वजह से मैं वीडियो को यहीं पर आपको जो है बता रहा हूँ इतना ही, क्योंकि इतना लंबा वीडियो नहीं करना हमें, क्योंकि आपके पास भी टाइम बहुत कम है, ठीक है मेरे भाई। चौदह मिनट का वीडियो ऑलरेडी हो चुका है, तो I hope आप सभी अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेंगे। मेरा मकसद था दोस्तों आपको बताना कि एडमिट कार्ड के साथ मतलब एग्जाम में आपको क्या-क्या ले जाना है, कौन-कौन से Docoment ले जाने हैं और किस तरीके से आपका एग्जाम होगा, और एग्जाम कंप्यूटर पर कैसे होता है उसके लिए ऑलरेडी वीडियो बना दिया है, वहां से आप देख सकते हो। Thank you.